तो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के इस वीडियो में। और जितने भी कॉमर्स के स्टूडेंट हैं, अकाउंटेंसी ऑनर्स वाले, उन सभी को आज बहुत बड़ा झटका लगा है। कारण ये है कि आप सभी का आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन, देखिए आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन नहीं है, सिलेबस तो आपको पढ़ना है वो, लेकिन वो पढ़ना है आपको पार्ट थ्री में। जो क्वेश्चंस आपको पूछे गए हैं वो सारे पार्ट थ्री के मैनेजमेंट अकाउंटिंग के क्वेश्चन पूछे गए। कुछ स्टूडेंट कह रहे हैं कि ये इलेवेंथ का क्वेश्चन पूछा गया, हम लोग इलेवेंथ ट्वेल्थ में ये सब चीज पढ़ते थे, कैश फ्लो वगैरह। तो आपको मैं बता दूं कि ये इलेवन का भी नहीं है, ये आपका पार्ट थ्री का सीधे सीधे। मैं कॉमर्स बैकग्राउंड से रहा हूं तो मुझे पता है, मैंने देखा जब क्वेश्चन। अभी हुआ क्या कि एग्जामिनेशन हॉल में सारे स्टूडेंट गए, नौ बजे के करीब में जब पहुंच गए, उनको आंसर शीट मिल गया। आंसर शीट मिलने के बाद वो सभी ओएमआर शीट भर लिए। और जब उनका क्वेश्चन पेपर सील फाड़ करके मिलता है और जब वो क्वेश्चन पढ़ते हैं तो रेशियो और ब्रेक इवन पॉइंट ये सारे क्वेश्चंस आने लगे, और उसके बाद उनको कैश फ्लो के क्वेश्चंस पूछे जाने लगे। और स्पेशलाइज्ड अकाउंटिंग ऊपर में नाम दिया हुआ है, सारा कुछ पेपर कोड वगैरह सब दिया हुआ है। और इसके बाद जो क्वेश्चन स्टूडेंट ने देखा, देखा कि आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन है, सॉल्व नहीं हो पाएगा, फंड फ्लो, रेशियो, यही सारी चीजें हैं, ब्रेक इवन पॉइंट और रेशियो एनालिसिस, ये सारे क्वेश्चन जो है दिए गए थे। तो ये पार्ट थ्री का जो है मैनेजमेंट अकाउंटिंग का ये पूरा का पूरा क्वेश्चन है और यूनिवर्सिटी तक ये बात जो है पहुंचा दी गई है। हालांकि मैंने भी जो है बात की जब एग्जाम कंट्रोलर जी से, तो उनके तरफ से फिलहाल यही कहना है कि जो उस टाइम हो पाया वो हो गया, अब आगे का डिसीजन मैनेजमेंट क्या लेती है ये तो उनके ऊपर निर्भर करता है। हालांकि जितने भी सेंटर्स थे जहां पर कि ये अकाउंटेंसी का पेपर हो रहा था, स्पेशलाइज्ड अकाउंटिंग का पेपर हो रहा था, सारे स्टूडेंट ने मोबाइल खोल करके अपना जो लिखना शुरू कर दिया। भाई क्या करेगा कोई भी, यहाँ पे गलती स्टूडेंट्स की नहीं, स्टूडेंट ने अपना पूरा मेहनत करके जो है एग्जामिनेशन देने के लिए तैयारी किया था। जब वो एग्जामिनेशन हॉल में पहुंचते तब उनको पता चलता है क्या आपको पार्ट थ्री वाला क्वेश्चन जो पूछा गया पार्ट टू में, एक क्वेश्चन जो है नहीं पूछा गया पार्ट टू का, जो भी सिलेबस है पार्ट टू का, तो बच्चे कहां से आंसर दे पाएगा। और रही बात की बहुत सारे स्टूडेंट कह रहे हैं कि इसके ऊपर वीडियो बनाइए, कुछ करिए, मोर्चा निकालिए। देखिए मोर्चा वर्चा नहीं निकालने का अपने को, एग्जाम कंट्रोलर जी तक ये बातें पहुंच चुकी है, वो जान चुके हैं स्पेशलाइज्ड अकाउंटिंग का क्वेश्चन जो था वो गलत प्रिंट हुआ, जिन्होंने सेट किया वो पार्ट थ्री का सेट कर दिया। भगवान जाने कि कहाँ पे जो है ये सारी चीजें गलती हुई है। अब ये मैनेजमेंट से पता लगाया जाएगा, जिन्होंने जिनका भी मतलब देखिए होता क्या है कि जो भी टीचर्स क्वेश्चन बनाते हैं, बहुत सारे टीचर को दिया जाता है क्वेश्चन बनाने के लिए और किसी एक टीचर का क्वेश्चन उठा करके क्वेश्चन पेपर में सेट कर दिया जाता है, तो ये चीजें होती है। अब इस बार जो हुआ है पता नहीं किस प्रकार से जो है क्वेश्चन को प्रिंट किया गया है। पार्ट थ्री का क्वेश्चन आप पार्ट टू में दे रहे हो, पता चलेगा पार्ट थ्री में आप पार्ट टू का पूछ रहे हो, स्टूडेंट क्या करेगा। वहां पे कुछ टीचर्स का ये रिप्लाई आ रहा था, परवे तो किए होगे कभी ना कभी।
ऐसा एग्जामिनेशन हॉल में बोल रहे थे, पढ़वे तक की होगा ना कभी कभी अरे यार इलेवेंथ में पढ़ा हुआ चीज, ट्वेल्थ में पढ़ा हुआ चीज और ग्रेजुएशन लेवल में वही चीज जो है और लेवल अप कर दिया जाता है। जब वो लेवल अप हो चुका है, स्टूडेंट ने कभी कॉन्सेप्ट पढ़ा ही नहीं है, टच किया ही नहीं है, तो कहाँ से सॉल्व कर पाएगा। कई स्टूडेंट कह रहे हैं कि हमने सारा थ्योरी लिखा है। देखिए लगभग स्टूडेंट ने, सभी स्टूडेंट ने थ्योरी ही लिखा होगा भाई। बैलेंस शीट भी देख करके बहुत सारे स्टूडेंट कोशिश किए होंगे मिला देंगे। आपने कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ा है, आप कहाँ से मिला दोगे आंसर, कहाँ से ला दोगे आंसर? आपको पता भी है कि उसका आंसर सही है या गलत है। तो ये चीजें हुई है स्टूडेंट्स के साथ। जब ये चीजें पता चली है तो अब आ, सब लोग कह रहे हैं कि अब कुछ नहीं हो सकता है। मतलब आपने आंसर शीट के ऊपर अपना ओएमआर शीट पे नाम वगैरह, स्केल से लाइन वगैरह सब खींच लिया है, पैसा बर्बाद यूनिवर्सिटी का कॉपी के ऊपर। और एक दो सेंटर नहीं, कुल 40 केंद्र बनाए गए हैं, चालीसों केंद्र पे ये परीक्षाएँ हो रही हैं। वहाँ पे जो स्टूडेंट ने ये काम कर दिया था, उसके बाद पता चला क्वेश्चन पेपर ही पूरा गलत है। तो यूनिवर्सिटी का ये कारनामा चलते रहता है। अभी एलएनएमयू का आपने कारनामा देखा था, 100 में से एक सौ इक्यावन नंबर दिया गया था स्टूडेंट्स को। और यहाँ पर देखिए कि पार्ट टू के परीक्षा में पार्ट थ्री का सवाल पूछ दिया जाता है। तो बिहार में कुछ भी हो सकता है, यहाँ पे कुछ भी पॉसिबल है और बिहार यूनिवर्सिटी का भी कुछ भी पॉसिबल है। तो आप जैसा कि देख रहे हो, तो आप लोग को पैनिक नहीं करना है। इसके आगे कोई अपडेट अगर आता है तो आपको बता दिया जाएगा। और रही बात यूनिवर्सिटी की तरफ से क्या एक्शन आएगा, तो एक्शन ये आ सकता है कि आप लोग को एवरेज मार्किंग देकर के आगे पास कर दिया जाए, दोबारा से पेपर ना लिया जाए। मैं तो ये चाहता हूं कि ये पेपर आप कैंसिल करो, कैंसिल करने के बाद रिकंडक्ट करवाओ एग्जामिनेशन। लेकिन इसमें यूनिवर्सिटी का घाटा है कहीं ना कहीं, लेकिन यूनिवर्सिटी की ही गलती है, स्टूडेंट्स की गलती नहीं है यहाँ पे। तो यहाँ पे यूनिवर्सिटी को ही भोगना पड़ेगा। तो ये चीजें हुई है। और इसके बाद से जो है लगातार कमेंट्स, लगातार कॉल, मैसेजेस आ रहे थे। स्टूडेंट कह रहे हैं इसके ऊपर वीडियो बनाइए, इसके ऊपर एक्शंस लीजिए। यूनिवर्सिटी में भी हड़कंप मच गया तब कि जब उनको पता चला कि क्वेश्चन पेपर ही पूरा गलत है। कुछ टीचर बोले क्वेश्चन पेपर कैसे गलत है। देखिए टीचर के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए तो टीचर यही बोलता है कि सारे स्टूडेंट ने इलेवन ट्वेल्थ में तो कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा, लेकिन ब्रेक इवन पॉइंट का कॉन्सेप्ट स्टूडेंट कहाँ से पढ़ेंगे? ब्रेक इवन का क्वेश्चन सॉल्व ही नहीं किया होगा उन्होंने, क्योंकि वो सिलेबस उनको टच हुआ ही नहीं होगा और हायर लेवल का सिलेबस आज तक उन्होंने पढ़ा ही नहीं तो आंसर कहाँ से कर पाएंगे। तो टीचर भी कहीं ना कहीं कुछ ऐसे थे एग्जाम एग्जामिनेशन सेंटर्स पे जो कि अपनी ही चला रहे थे। तो यहाँ पे गलती तो थी, मैनेजमेंट की भी गलती थी और बच्चों का प्रॉब्लम ये समझना चाहिए। आप लोग ये बताइए कि आपके सेंटर पे मोबाइल इस्तेमाल करने दिया गया कि नहीं दिया गया, आपने कैसे लिखा, कैसे आंसर दिया, ये जरूर बताइए नीचे कमेंट बॉक्स में, क्योंकि यार ये सबसे ज्यादा जरूरी चीज हो गया है कि जानूं मैं कि आप लोगों ने एग्जामिनेशन कैसे दिया है। कई स्टूडेंट कह रहे हैं मैंने जैसे तैसे जो है बीस पन्ना पच्चीस पन्ना भर दिया है। तो बात तो सही है, आपको जो भी आया होगा वो भर के आए होगे। वैसे भी आपके सिलेबस से और ना ही आपके चैप्टर से क्वेश्चन पूछा गया है, ना ही क्वेश्चन बैंक से पूछा गया है, ना ही गेस पेपर से पूछा गया है और ना ही बुक से पूछा गया है, क्योंकि पार्ट टू में आपको ये सारी चीजें पढ़नी ही नहीं है, पार्ट थ्री में पढ़नी है।
इसको क्या किया जा सकता है? कुछ नहीं, हाथ पे हाथ धर के आप बैठे रहिए फ़िलहाल, जब तक यूनिवर्सिटी कोई एक्शन नहीं लेती। कल आपका मनी एंड बैंकिंग का पेपर है तो प्लीज़ से प्लीज़ मनी एंड बैंकिंग के लिए फोकस करिए और तैयारी करना स्टार्ट कर दीजिए। अभी के अभी टाइम वेस्ट मत करिए, सोचने के ऊपर टाइम मत लगाइए। क्या होगा कि आपका एवरेज मार्किंग करके आपको पास कर दिया जाएगा इसमें, इसलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना। अभी से जाइए और पढ़ाई पे लग जाइए, मनी एंड बैंकिंग का तैयारी करिए। ऑल द बेस्ट. कोई मन में सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके ज़रूर से ज़रूर बताना।